clash of clans में आज स्टार्ट होने वाला है अपना अनलिमिटेड हीरो इवेंट, जहां पर आप लोग हीरोज को अपग्रेड पर लगा के यूज कर सकते हो। आज के इस वीडियो में आपको मैं सेवन ऐसी Best Tips एंड ट्रिक्स बताने वाला हूं जिससे आप लोग इस इवेंट को अच्छे से मैक्सिमाइज कर सकते हो। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वेल गाइस, अपना unlimited heroes event जो कि सिर्फ 18 डेज का इवेंट होने वाला था, लेकिन क्योंकि हम लोगों ने चार माइलस्टोन कंप्लीट कर लिए थे इसलिए 31 डेज तक रहेगा। अब सबसे पहली चीज जो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है वो ये है कि जितने आपके हीरोज मैक्स होने बाकी हैं आपके विलेज में, उतने बिल्डर आपके फ्री होने चाहिए। मेरे इस विलेज में टोटल मुझे तीन बिल्डर फ्री चाहिए, लेकिन एक बिल्डर मेरा बाईस घंटे बाद फ्री होगा। तो यहाँ पे बेसिकली मेरे को तीन बिल्डर फ्री रखने हैं। आपके बेस में अगर चार हीरोज हैं और चारों ही मैक्स होने बाकी हैं तो चार बिल्डर कम से कम आपको फ्री रखने हैं, क्योंकि ऐसे event guys once in a life time वाली चीजें होती हैं। तो इसके लिए आपको अगर मैक्सिमाइज करना है इस इवेंट को तो अपने सारे बिल्डर हीरोज पर आपको देने, डिफेंस वगैरह आप बाद में कर सकते हो। और जैसे मेरे इस वाले अकाउंट में टोटल यहाँ पे चार हीरोज हैं तो मैंने चार बिल्डर फ्री रखे हैं, लेकिन मैं एक बिल्डर और अपग्रेड पर डाल सकता हूँ because मेरा जो वार्डन है वो ऑलरेडी मैक्स आउट हो चुका है। तो मुझे सिर्फ तीन बिल्डर इस वाले अकाउंट में फ्री रखने हैं अपनी queen, royal champion and king के लिए। अब गाइस बिल्डर तो हमने फ्री कर लिए, लेकिन अगर हमारे पास लूट ही नहीं है तो हम हीरोज को अपग्रेड कैसे करेंगे? मेरे दोनों स्टोरेज खाली पड़े हैं, तो हमें यहाँ पे एलिक्सर और डार्क एलिक्सर की फार्मिंग करनी है। सबसे पहली चीज, अगर आप लेजेंड लीग पर स्टे कर रहे हो और आपके हीरोज अभी मैक्स नहीं है, मैं आपको सजेस्ट करूंगा लेजेंड लीग से आप बाहर निकल सकते हो एक दो दिन के अंदर, क्योंकि लेजेंड लीग में आप दिन में सिर्फ आठ ही अटैक कर पाओगे, जिससे आपको बहुत ही कम लूट मिलेगी, क्योंकि आपको भाई तुरंत तुरंत अपने तीन चार हीरोज को मैक्स करना है तो बहुत आपको लूट लगेगी एलिक्सर और डार्क एलिक्सर में। तो बेस्ट लीग यहाँ पर रहेगी आपके लिए टाइटन लीग, अगर आप लोग टाउन हॉल फोर्टीन थर्टीन है, उससे लोअर है अगर आप टाउन हॉल टेन इलेवन ट्वेल्व, तो आप लोग यहाँ पे champion league one, titan league three तक स्टे करने की ट्राई कर सकते हो। अब हीरोज को एक बार अपग्रेड पे लगाने के बाद उनकी प्रोग्रेस को आप स्पीड अप कर सकते हो। अपग्रेडिंग जल्दी फिनिश करने के लिए आप लोग यहाँ पे बिल्डर के ऊपर कोई बूस्ट अप्लाई कर सकते हो। अब ये बूस्ट नेक्स्ट ट्रिक है यहाँ पे एक ऐसी आर्मी को यूज करना जिससे आपका ये इवेंट बहुत ही इजीली यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और आपको ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। मैं बात कर रहा हूँ sneaky goblin and super wall breaker की। स्नीकी गॉब्लिन स्पेशली यहाँ पे जो रिसोर्स बिल्डिंग होती है सिर्फ उन्हें टारगेट करते हैं, और उनके लिए अगर आप रास्ता बनाने की जरूरत पड़ती है तो आप लोग यहाँ पे सुपर वॉल ब्रेकर यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे आप लोग अपने टाउन हॉल के हिसाब से आर्मी कंपोजिशन सेट कर सकते हो। मैं यहाँ पे ये particular army composition town hall twelve अभी न्यू हूँ तो इस पे यूज कर रहा हूँ। और बल्कि अगर आप सोच रहे हो कि मेरी ट्रॉफीज का क्या होगा, वो तो माइनस जाएंगे इस आर्मी के साथ, तो उसकी भी टेंशन नहीं है गाइस। आप लोग यहाँ पे क्लैन कैस्टल के अंदर यहाँ पे लेके जा सकते हो ब्लिम्प एंड स्नीकी गॉब्लिन, जिससे आप लोग हर अटैक के बाद यहाँ पे बेसिकली अपने ब्लिम्प से टाउन हॉल को निकाल के अपनी ट्रॉफीज को यहाँ पे स्टेबल कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको मैं एग्जांपल दिखाता हूँ भाई किस तरीके से इस आर्मी को आप यूज करोगे। जैसे कि आप बेस में जा रहे हो, यहाँ पे आपको दो ही चीजें चाहिए, डार्क एलिक्सर और अपने यहाँ पे बेसिकली एलिक्सर। तो यहाँ पे डार्क एलिक्सर और एलिक्सर आपको बस चेक करने हैं कि कहाँ ज्यादा है, और जहां जहां आपको डार्क एलिक्सर मिल रहे हैं उन जगह पे अपने स्नीकी गॉब्लिन्स को ड्रॉप करके, ये टैक्टिकल व्यू अपडेट बहुत ही सही है, इसके बाद आप ये भी कर सकते हो, तो ऐसे सिलेक्ट कर सकते हो। और अगर आपको जैसे ब्लिम्प से टाउन हॉल निकालना है अपनी ट्रॉफीज डाउन ना करने के लिए, तो आप टाउन हॉल को निकाल के फिर बैक कर सकते हो।
अब यहाँ पे गाइस जो इस स्नीकी गॉब्लिन की आर्मी है, इसे एक बार कुक करने के बाद अगर आपके पास टाइम नहीं है इतना फार्मिंग करने का, तो सबसे बेस्ट टिप आपके लिए ये है कि आप ट्रेनिंग पोशन एक घंटे के लिए लगा दो। और मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से इसका यूज होता है। देखना, ये डेड बेस मुझे एक मिला, जो यहाँ पे डार्क एलिक्सर स्टोरेज है, इसमें लिटरली आप देखोगे कुछ भी लूट नहीं है, एकदम खाली पड़ा है। अगर मैं आपको टैक्टिकल व्यू से चेक करके बताऊं, इसमें आप अगर देखोगे तो सिर्फ दस एलिक्सर है, मतलब दस डार्क एलिक्सर। तो हम लोग इसको बिल्कुल टारगेट नहीं करेंगे, ठीक है। हमें पहले पता है इसमें एलिक्सर नहीं है, तो हम लोग यहाँ पे जो ये डार्क एलिक्सर कलेक्टर्स हैं, मतलब डार्क एलिक्सर ड्रिल्स हैं, इनको बस टारगेट करेंगे। और हमें सेकंड चीज चाहिए एलिक्सर, तो हम ये भी चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे इस बेस में कहाँ कहाँ एलिक्सर है। स्टोरेज पूरे बंदे के खाली पड़े हैं, तो हमें सिर्फ और सिर्फ एलिक्सर कलेक्टर निकालने और यहाँ पे डार्क एलिक्सर ड्रिल निकालनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। लेट्स सी हमारे कितने स्नीकी गॉब्लिन यहाँ पे लगेंगे। यहाँ पे हम लोग मोस्टली यहाँ पे सिर्फ डार्क एलिक्सर ड्रिल और अपने ये एलिक्सर कलेक्टर को टारगेट करेंगे। हमारे पास एक जंप स्पेल भी है, सुपर वॉल ब्रेकर मेरे अभी तक ट्रेन नहीं हुए थे, तो जंप स्पेल को यूज करके हम लोग यहाँ पे बेसिकली अंदर वाली डार्क एलिक्सर ड्रिल को भी निकलवा लेंगे। अगर कोई मेरे पास हीरो होता तो मैं उससे भी करवा सकता था, फालतू में मुझे स्पेल डालने की जरूरत नहीं पड़ती, पर मैं अभी हाफ ट्रेन आर्मी लेके आ गया हूँ इस वजह से। तो ये हो जाएगा। अब नीचे की तरफ एक ड्रिल थी, उसको हम लोग अपनी क्वीन से निकलवा लेते हैं। तो बस भाई इतना करके हम लोगों को बस बैक करना है। और अब आप देखना भाई, हमारी जो बेसिकली इस बेस की पूरी लूट है वो हमको मिल चुकी है। एंड इस तरीके से आप लोग फार्मिंग कर सकते हो। और लिटरली इस आर्मी में हमने सिर्फ थर्टीन स्नीकी गॉब्लिन यूज़ किए हैं। तो ट्रेनिंग पोशन अगर आप यूज़ करोगे ना, तो जैसे ही आप अटैक कंप्लीट करोगे आपकी नई आर्मी वापस से ट्रेन होगी, कभी आपकी आर्मी अनट्रेंड रहेगी नहीं, क्योंकि भाई तेरह स्नीकी गॉब्लिन तुरंत ट्रेन हो जाएंगे एक मिनट के अंदर। तो ये तरीके से आप लोग एक घंटे में इतना लूट फार्मिंग कर लोगे कि आपका स्टोरेज वोरेज सब फुल हो जाएगा। और ऑफकोर्स आप लोग टाउन हॉल को निकाल सकते हो अगर आपको ट्रॉफीज डाउन नहीं करनी है। एंड वेल अगर आप लोग बहुत ज़्यादा बिजी हो, आप लोग अपने सारे हीरोज़ को अपग्रेड नहीं कर पा रहे हो, इतना आपके पास टाइम नहीं है, तो आप ये कर सकते हो कि जो आपका हीरो बेसिकली थोड़ा स्ट्रांग है हीरो इक्विपमेंट्स के मामले में, उसको एकदम मैक्स करने की ट्राई करो। जैसे मेरा किंग यहाँ पर काफ़ी स्ट्रांग है, और जो आपका हीरो जैसे आप स्ट्रेटजी यूज कर रहे हो, जैसे आप कर रहे हो भाई साहब स्पैम अटैक, तो वहाँ पे वार्डन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो और अगर आप क्वीन चार्ज कर रहे हो तो आपको क्वीन पहले मैक्स करनी है। तो इस हिसाब से आपको अपने बेस के हिसाब से और जो स्ट्रेटजी आप यूज कर रहे हो उस हिसाब से आपको डिसाइड करना है कि कौन से एक दो हीरो को मुझे फोकस करना है, अगर आप सारे हीरोज को फोकस नहीं कर सकते हो। वेल इस गोल्ड पास के यहाँ पे बिल्डर बूस्ट के अलावा आप लोग यहाँ पे बिल्डर पोशन लेना भी प्रीफर कर सकते हो अपने क्लैन वर्ल्ड लीग मेडल से, क्योंकि बिल्डर पोशन से आपको यहाँ पर देखने को मिलता है टोटल 24x का boost on all your builders, जो कि यहाँ पे आपके बेस पे अवेलेबल है। यानी छह के छह बिल्डर आपको 24x स्पीड से काम करने को मिलेंगे एक घंटे के लिए। तो ये पोशन काफी हेल्प कर सकता है आपके सारे हीरोज को इंस्टेंटली अपग्रेड करके फिनिश करने के लिए। हैमर ऑफ हीरोज तो सिर्फ एक ही हीरो का सात आठ दिन कम करता है, लेकिन ये बिल्डर पोशन आप सारे हीरोज का सात आठ दिन दो दिन कर सकता है अगर आप चार बिल्डर पोशन जैसे यूज कर लोगे। वेल गाइस, ये थी अपनी seven best tips for the unlimited heroes event. And इस इवेंट के स्टार्ट होती है आप इन सब का यूज कर सकते हो और अपनी प्रोग्रेस को मैक्सिमाइज कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर से कर देना, और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो ऐसी और वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मैंने वीडियो के बीच में कहीं पर भी नहीं बोला, पर अगर आपको पसंद आई वीडियो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो वेल गाइस, मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इस अनलिमिटेड हीरोज इवेंट को मैक्सिमाइज करो और सारे हीरोज को अपग्रेड पर लगा के रखो।